Hi guys, welcome to my channel Easy Knitting Classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए गाइस, यहाँ पे बच्चे ने जो स्वेटर पहना हुआ है ये मैंने रेगलन कटिंग में बनाया हुआ है। आज इस वीडियो में मैंने बताया है कि किस तरह से स्वेटर में Raglan Cutting की जाती है स्लीव्स में और फ्रंट पार्ट में। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी स्लीव्स देख लेते हैं। इसकी स्लीव्स मैंने यहाँ से देखिए बना के रखी हुई है पहले से, बस आपको इसमें मुझे Raglan Cutting बतानी है कि Raglan Cutting किस तरह से देते हैं। स्लीव्स बनाना बिल्कुल नॉर्मल तरीका है, जैसे मैंने मेरे चैनल पे डाला हुआ है। देखिए यहाँ पर बॉर्डर पे मैंने चालीस फंदे डाले हुए हैं, ठीक है। चालीस फंदे डाल के फिर मैं ये सादा एक उल्टे एक सीधे का मैंने यहाँ बॉर्डर बनाया, वन इंटू वन की रिब बनाई है, ठीक है। दोनों तरफ से वन इंटू वन की रिब बनाई है। और उसके बाद फिर मैंने इस तरफ से सीधा बनाया, इस तरफ से उल्टा है ना स्लीव्स जो है। और हर चौथी सिलाई पे, सॉरी यस, हर चौथी सिलाई पे मैंने एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाया, एक फंदा इधर, एक फंदा इधर, एक फंदा इधर, एक फंदा इधर, ठीक है। तो बनाते हुए मैं यहाँ तक आ गई हूँ। इतनी मैंने इसकी लेंथ जो है कंप्लीट कर ली है। मैं मेज़र करके बताती हूँ कि कितनी की है, देखेंगे इंची से बताती हूँ मैं आपको। देखिए बिना स्ट्रेच किए हुए मैंने इसकी लेंथ जो है, मैं इसको अच्छे से बिछा देती हूँ, साढ़े बारह इंच बना ली है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। साढ़े बारह इंच बनाने के बाद अब हम यहाँ से Raglan Cutting करेंगे। तो यहाँ पर टोटल फंदे मेरे पास हैं एट्टी, ठीक है। फंदे बढ़ाते बढ़ाते यहाँ तक मैं पहुँच गई हूँ। साढ़े बारह इंच मैंने बना लिया और यहाँ पे मेरे पास अस्सी फंदे हो गए हैं स्लीव्स पे। अब हम यहाँ पे Raglan Cutting करेंगे। तो देखिए पहले मैं क्या करूँगी, इस तरह से फंदा स्लिप करूँगी, एक फंदा सीधा बुनूँगी और देखिए इस तरह से इसके ऊपर से इसे गिरा दूँगी, ठीक है। फिर दोबारा, सॉरी, एक फंदा मैंने यहाँ पे घटा दिया, दोबारा से फिर मैं इस तरह से करूँगी और एक फंदा मैं यहाँ पे और घटा दूँगी। तो मेरे पास यहाँ पे टोटल दो फंदे घटाइए, बस मैं दो फंदे इधर से घटाऊंगी, दो फंदे इधर से घटाऊंगी, ठीक है। उसके बाद हम Raglan Cutting स्टार्ट करेंगे। इसके बाद मैं पूरी सिलाई को इसी तरह से सीधा बनाते हुए लास्ट तक आऊँगी, पूरी रो इसी तरह से मैं बना लूँगी इसको। देखिए लास्ट में आ गई हूँ मैं बिल्कुल। इस फंदे को मैं ऐसे ही छोड़ूंगी, इस साइड से आऊँगी, दो फंदे मैं इधर घटाऊंगी, ठीक है। इसको इस तरह से स्लिप किया और इसके ऊपर से इसे निकाल दिया, वन अगेन टू, दो फंदे घटा लिए। अब मैं पूरी सिलाई इसी तरह से उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करूंगी। उसके बाद जब मैं फ्रंट साइड पे आऊँगी तब मैं आपको Raglan Cutting बताऊंगी। ये देखिए देखिए लास्ट में आ गई मैं। अब देखिए क्या करना है। दो दो फंदे हमने दोनों साइड से घटा दिए, दो इधर से दो इधर से। ये मैंने आइडिया के लिए लगाया कि यहाँ से मैंने फंदे घटाए हैं, ठीक है। वैसे आपको ज़रूरत नहीं है, मैंने बस थोड़ा सा अपना आइडिया लगाया था। अब देखिए पहला फंदा हम स्लिप करेंगे सीधा, दूसरा फंदा हम सीधा बुनेंगे, ठीक है। अब देखिए कटिंग किस तरह से करनी है। इस फंदे को हम इस तरह से कर लेंगे और दो फंदे इस तरह से बैक लूप से दो का एक कर देंगे। सॉरी ये गिर गया साथ में, इसको इस पर ले लेंगे। ये देखिए दो का एक कर देंगे। ये हमारी Raglan Cutting है। अब हमें हर सिलाई पे इसी तरह से करते हुए जाना है। अब लास्ट तक, लास्ट के चार फंदे रहेंगे तब तक मैं इसको सीधा बनाऊंगी। अब देखिए लास्ट में दो फं-, चार फंदे रह गए हमारे पास, ठीक है। अब देखिए हम किस तरह से घटाएंगे, एक ही सिलाई पे घटाएंगे। हमने देखिए दो फंदे यहाँ पे घटा दिए, अब बाकी दो, वो सॉरी एक फंदा हमने यहाँ घटा दिया, एक फंदा हम यहाँ घटाएंगे। तो देखिए ये, ये दोनों तो हम सादा लेंगे लास्ट के फंदे, और इन दोनों को हम पहले हमने इस साइड घटाया था तो बैक लूप से लिया था, लेकिन अब इस तरफ घटाएंगे तो ऐसे लेंगे। देखिए दो का एक करेंगे और दो फंदे सीधे। ये देखिए रॉन्ग साइड से आएंगे। अब देखिए रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई हम पूरी लाइन उल्टी बना के कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। पहला फंदा स्लिप करके पूरी लाइन को उल्टा बना लेंगे। देखिए पूरी सिलाई हमने उल्टी बनाई। अब हम फ्रंट साइड से आगे अगेन, अब देखिए फिर से हमें वही करना है। देखिए हर सिलाई पे अब हमें यही करना है, पहला फंदा स्लिप करना है, दूसरा फंदा सीधा बनाना है। अब इस फंदे को हमें इस तरह से लगाना है। देखिए इस तरह से था, इसको हमें इस तरह से सिलाई पे घुमा लेंगे और बैक लूप से दोनों दो फंदे, दो का एक कर देंगे। अब लास्ट के चार फंदों तक हम ऐसा ही करते हुए जाएंगे। देखिए लास्ट के ये चार फंदे रह गए। अब इन दो फंदों को हमें इस तरह से दो का एक करना है और इन दोनों को हमें सादा लेना है।
सीधा बुनना है। रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई हम उल्टी बना के कंप्लीट करेंगे। और ये जो दो सिलाइयाँ मैंने, ये जो सिलाई बताई है मैंने आपको, यही दो सिलाइयाँ सीधी तरफ़ से एक एक फंदा हमें घटाना है यहाँ पे। बार बार हमें रिपीट करते जाना है, ठीक है? और तब तक रिपीट करना है जब तक कि हमारे पास लास्ट में या टोटल चौदह या फिर सोलह फंदे ना रह जाए, ठीक है? तो इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर बताती हूँ यहाँ पे कि मैंने इसको कितनी कटिंग की है। तब तक कटिंग करते जाना है, हर सीधी सिलाई पे एक एक फंदा दोनों तरफ़ से हमें घटाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसकी स्लीव्स की लेंथ जो है कंप्लीट कर ली है, ठीक है? और इसको मैंने तब तक बनाया है, देखिए रागलन स्लीव्स मैंने जो है कंप्लीट कर लिए हैं। इस तरह से आया है ये बनने के बाद। देखिए बहुत अच्छी सी किनारी बन के आती है दोनों साइड से देखिए। और ये मैंने तब तक बनाया जब तक कि मेरे यहाँ पे 20 फंदे नहीं रह गए हैं, ठीक है? दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। मैंने यहाँ पे बीस फंदे छोड़े हुए हैं। अब और इसकी लेंथ जैसे कि मेज़र करते हैं तो मैं बता देती हूँ आपको, इसकी जो लेंथ है अगर आप इस तरह से नापेंगे तो नौ इंच है करीबन। देखिए यहाँ से नापेंगे इस तरह से आड़े में तो नौ इंच आ रही है इसकी लेंथ। देखिए मैं आपको मेज़र करके बताती हूँ। देखिए ये देखिए नौ इंच यहाँ पे आ रही है। तो इसको अब मैं यही इतना ही बनाऊँगी। इसके बाद अब आगे का जो रैगलन स्लीव्स कटिंग जो होती है वो इतनी ही होती है। इसके बाद अब इसको चारों पार्ट भर के गला बना लिया जाता है, ठीक है। तो
अब देखिए हम करेंगे फ्रंट पार्ट में Raglan कटिंग। जिस तरह से हम स्लीव्स में कटिंग दी है सेम वैसे ही हम फ्रंट में करेंगे और वैसे ही हम बैक साइड में और दूसरी वाली स्लीव्स में करेंगे सेम।
तो अब देखिए अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पे रेगलन कटिंग करेंगे। जिस तरह से हमने स्लीव्स में की थी सेम वैसे ही करेंगे। तो देखिए सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे 82 स्टिचेज हैं, तो मैं यहाँ पे एक फंदा इस तरह से स्लिप करूँगी, एक फंदा सीधा बना के इस तरह से और इसके ऊपर से इसे निकाल दूँगी। एक फंदा मैंने यहाँ घटा दिया, एक फंदा और बनाऊँगी, फिर इसे इस तरह से निकाल दूँगी। मैं यहाँ पे दो फंदे बंद कर दूँगी और पूरी सिलाई इसको इस तरह से सीधे बनाते हुए कंप्लीट करूँगी, ठीक है। पूरी सिलाई को मैं सीधा बना लूँगी। देखिए पूरी सिलाई मैंने यहाँ पे सीधी बना ली और इसको मैं ऐसे ही स्लिप करके छोड़ दूँगी। अब रॉन्ग साइड से आ जाएँगे। एक फंदा जो मैंने स्लिप किया था वो मैं इस सिलाई पे ले लूँगी और दूसरे फंदे को भी इस तरह से लेके इसके ऊपर से मैं इसको इस तरह से निकाल दूँगी। तो एक फंदा मैंने यहाँ घटा दिया, एक फंदा और उल्टा बुनूँगी और एक फंदा और घटा दूँगी। तो दो फंदे मैंने यहाँ घटा दिए। इसके बाद पूरी सिलाई पूरी रो को मैं उल्टा बना के कंप्लीट कर लूँगी।
देखिए उल्टी सिलाई हमने बना के कंप्लीट कर ली। अब देखिए क्या करना है, रेगलन कटिंग देनी है। अब हमें फ्रंट साइड से आ जाएंगे तो देखिए एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे पहला, दूसरा फंदा सीधा बनाएंगे, तीसरे फंदे को हम इस तरह से उठाएंगे और इस तरह से डाल लेंगे। ठीक है, अब ये दो फंदे, ये वाला और इसके बगल वाला, दो फंदों को बैक लूप से दो का एक कर देंगे। ठीक है, यहाँ ये हम दोनों साइड से करेंगे इस तरह से, यहाँ भी करेंगे और यहाँ भी करेंगे। ठीक है, बस थोड़ा सा फंदा घुमाने का तरीका रह जाएगा, वो मैं अभी आपको बताऊंगी जब तक यहाँ पे बनाते हुए आऊंगी। तो अब रेगलन कटिंग की जो रेगलन जो हम कटिंग करते हैं वो फ्रंट साइड से ही करते हैं। ठीक है, तो दो इसको मैं देखिए कंप्लीट करते हुए हर हर सीधी सिलाई पे इसको करेंगे हम, हर फ्रंट साइड पे एक फंदा इस तरह से, एक एक फंदा दोनों साइड से हम इसी तरह से घटाएंगे। देखिए फ्रंट साइड पे आ गए। अब लास्ट के जब चार फंदे रह जाएंगे तब हम यहाँ पे कटिंग करेंगे, क्योंकि जैसे हमने यहाँ पे देखिए दो फंदे सीधे बनाए थे, पहला फंदा स्लिप किया फिर दूसरा सीधा बनाया, सेम ऐसे ही लास्ट में हम लास्ट का फंद, दो फंदे ये सीधे बनाएंगे और इन, इन दो फंदों से पहले वाले दो फंदों पे हम घटाएंगे। तो पहले यहाँ पे हमने फंदे को घुमा के इस तरह से किया था, ठीक है, अब यहाँ हम इस तरह से नहीं करेंगे। ठीक है, अब हम डायरेक्ट दो फंदों को इस तरह से घटाएंगे। देखिए दो का एक करेंगे, फिर वन और टू, ये दो फंदे सीधे बनाएंगे। बस यही सिलाई हमें हर सीधी सिलाई पे रिपीट करते हुए जाना है। अब देखिए यहाँ पे मैं इस सिलाई को पूरी को उल्टी बना लूंगी, एक फंदा स्लिप करूंगी और सभी फंदों को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करूंगी। एक बार और मैं आपको बताऊंगी, फिर आप इसको दोनों तरफ से आ, सीधी साइड से दोनों तरफ इस साइड और इस साइड घटाते हुए जाइएगा। देखिए लास्ट में आ गई बिल्कुल मैं। एक बार और मैं आपको दिखाऊंगी फ्रंट साइड से, फिर आप इसको घटाते हुए जाइएगा। हर सिलाई पे, हर सीधी सिलाई पे दो फंदे कम हो जाएंगे आपके। देखिए एक फंदा इधर से कम होगा और एक फंदा इधर से कम होगा। हर सीधी सिलाई पे दो फंदे कम होते हुए जाएंगे और इसको आपको तब तक करते हुए जाना है जब तक कि आपके पास 26 या 28 फंदे ना रह जाएं। वो मैं अभी आपको बता दूंगी। देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, ध्यान से देखिएगा, दूसरा फंदा सीधा बनाएंगे। ठीक है, अब इस फंदे को इस तरह से घुमा देंगे और इन दो फंदों को बैक लूप से दो का एक कर देंगे और उसके बाद लास्ट के चार फंदे तक, चार फंदे से पहले तक सभी फंदों को सीधा बनाते हुए जाएंगे हम यहाँ पे।
लास्ट में आ गए बिल्कुल। देखिए, अब ये हमारे पास चार फंदे रह गए यहाँ पे, वन, टू, थ्री, फोर। अब इन दोनों फंदों को देखिए इस तरह से दो का एक कर देंगे और दो फंदे सीधे। उल्टी साइड से पूरी सिलाई उल्टी बनाएँगे, ठीक है? हर बार यही करेंगे अब हम। तक घटाते हुए जाएँगे हम दोनों साइड से, हर सिलाई फ्रंट साइड पे दो दो फंदे घटते जाएँगे। इसको हम तब तक घटाते हुए जाएँगे जब तक कि हमारे पास यहाँ पे घटते घटते करीबन चौबीस फंदे ना रह जाएँ। चौबीस या छब्बीस फंदे ना रह जाए तब तक घटाएँगे, ठीक है? जब चौबीस या फिर छब्बीस फंदे बच हो जाएँगे, बच जाएँगे, तब हम इसको घटाना बंद कर देंगे। तो पहले मैं इसको छब्बीस फंदे तक बना लेती हूँ, उसके बाद फिर आपको इसको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। फ्रेंड्स, ये हमारी यहाँ पे ये Raglan Cutting जो मैं बना रही थी फ्रंट पार्ट, वो कंप्लीट हो गया है फ्रंट और बैक। देखिए इस तरह से हम बनाते हैं, ठीक है, स्वेटर में बच्चे के और बड़े में ये तरीका है। अब इसकी जो मैं इसको घटाते हुए तब तक गई हूँ जब तक कि मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी फोर फंदे ना रह गए। देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, ठीक है, चौबीस फंदे मेरे पास यहाँ लास्ट में रह गए हैं। अब मैं यहाँ पे घटाना बंद कर दूंगी। और इसकी लेंथ अगर मैं आपको बताऊं कि मैंने यहाँ पे ये बनाया कितना है, तो ये देखिएगा, जिस हिसाब से जितना स्लीव्स में होता है उतना ही हम इसमें करते हैं। तो यहाँ से हमने कटिंग की थी, तो अगर हम इस तरह से टेढ़े में नापेंगे तो ये देखिए इस तरह से इसको हम ऐसे रखेंगे तो ये नौ इंच है, ठीक है। और अगर आप इसको सीधे में नापेंगे यहाँ से तो करीबन आ, ये देखिए साढ़े सात इंच आ रहा है। तो ये हमारा Raglan Cutting का नाप होता है। देखिए इस तरह से ये बन के आता है, ये देख सकते हैं आप इस तरह से, ठीक है। और इसी तरह से जो है मैंने ये इसकी स्लीव्स बनाई थी और स्लीव्स को मैंने तब तक घटाया था जब तक यहाँ पे मेरे पास देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, चौदह, सोलह, अठारह, बीस फंदे नहीं रह गए, तब तक मैंने यहाँ पे स्लीव्स को घटाया है, ठीक है। तो सेम है यहाँ पे इसको और इसको हम हमेशा नाप के देख लेंगे जब भी काम करेंगे अपना। तो देखिए ये नाप बराबर है। तो अब मैं तो गाइज़ अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, Raglan Cutting आपको समझ में आई हो कि किस तरह से करते हैं, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन प्रेस कर दें जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो आपको समय से और सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.